IGNOU की तरफ से एक नई अपडेट जारी की गई है और IGNOU की तरफ से जनवरी 2023 सेशन के लिए नए एडमिशन अब चालू कर दिए गए हैं। इसको भरने की, एप्लीकेशन फॉर्म भरने की जो आखिरी तारीख है, लास्ट डेट है, वो 31 जनवरी 2023 है, जिसको आगे भी एक्सटेंड किया जा सकता है, वो IGNOU के ऊपर डिपेंड करता है। आपको IGNOU के अंदर डिग्री यानी कि बीए, बीकॉम, बीएससी में और एमए, एमकॉम, एमएससी में एडमिशन करवाए जाते हैं। साथ ही साथ डिप्लोमा के कई सारे कोर्सेज हैं, डिप्लोमा और पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा और सर्टिफिकेट और पोस्ट ग्रेजुएट सर्टिफिकेट कोर्सेज में IGNOU admission लेता है। IGNOU में एडमिशन की जो सबसे बड़ी खासियत होती है वो ये होती है कि आपकी क्लासेस अटेंड करना कंपलसरी नहीं होता, फीस भी कम होती है। इसका मतलब आप अगर रेगुलर यूनिवर्सिटी में जाते हैं जहां पर 75% अटेंडेंस कंपलसरी होती है, उसके मुकाबले IGNOU में थ्योरी क्लासेस को अटेंड करना कंपलसरी नहीं होता। आप पार्ट टाइम जॉब करते हुए भी अपना IGNOU के साथ अपना कोर्स डिग्री को कंप्लीट कर सकते हैं। इसमें क्या-क्या खास बात है और क्या-क्या इसमें आपको करना होगा एडमिशन लेने के लिए, आज की वीडियो में हम इसके ऊपर ही बात करेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। आप IGNOU में ऑनलाइन एडमिशन ले सकते हैं, उसके लिए आपको रजिस्टर करना होगा। सबसे पहले तो आप कॉमन प्रोस्पेक्टस जो है उसको डाउनलोड कर लीजिए। कॉमन प्रोस्पेक्टस में आपको जितने भी कोर्सेज IGNOU करवा रहा है, उनकी फ़ीस क्या है, उनका कौन-कौन से मीडियम में वो इंग्लिश या हिंदी में पढ़ाए जाते हैं, उनमें कौन-कौन से सब्जेक्ट आपको पढ़ने पड़ेंगे, क्या उसका मिनिमम ड्यूरेशन है, क्या मैक्सिमम ड्यूरेशन है, सारी जानकारी जो है आपको मिलेगी। ज़रूरी है आपका कि आप किसी भी कोर्स में एडमिशन लेने से पहले सोच रहे हैं, चाहे वो छः महीने का सर्टिफिकेट कोर्स है या तीन महीने का बैचलर डिग्री का कोर्स है, आप उसका सबसे पहले देखिए कि कौन-कौन से सब्जेक्ट उसमें पढ़ाए जाएंगे, आप उन सब्जेक्ट को कर पाएंगे या नहीं, क्या फ़ीस है, कितनी फ़ीस है, सारी जानकारी आपको कॉमन प्रोस्पेक्टस से मिल जाती है। ये कॉमन प्रोस्पेक्टस आपको मेरे Telegram channel Chauhan videos YT पर भी मिल जाएगा पीडीएफ फॉर्मेट में। और IGNOU का एडमिशन का जो ये लिंक है वहाँ पर ये कॉमन प्रोस्पेक्टस जो लिखा हुआ है उस पर आप सिर्फ क्लिक भी कर देंगे तो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आप सारा जानकारी देख सकते हैं, असाइनमेंट किस तरीके से सबमिट करते हैं, एग्जाम कब होते हैं और क्या-क्या इसमें IGNOU के अंदर सारी डिटेल्स होती हैं, सारा सब कुछ आपको कॉमन प्रोस्पेक्टस में मिल जाता है। तो इसलिए कॉमन प्रोस्पेक्टस आप एक बार जरूर डाउनलोड करें। सबसे पहले आपको नया रजिस्ट्रेशन करना होगा, क्योंकि आप अगर पहली बार एडमिशन ले रहे हैं IGNOU में तो आपको नया रजिस्ट्रेशन करना होगा। ठीक, उसमें पहले अपना यूज़र नेम चुनना है और उसके बाद फिर पासवर्ड चुनना है। आपका जो यूज़र नेम और पासवर्ड होगा वो जिस मेल आईडी से आपने रजिस्टर किया है IGNOU में, वहाँ पर भी आपको आ जाएगा, तो वहाँ पर से भी आप इसको चेक कर सकते हैं। उसके बाद फिर आप इसमें अंदर इसको रजिस्टर कर सकते हैं और उसके बाद फिर जो भी एडमिशन आप लेना चाहते हैं, जिसके लिए भी एडमिशन लेना चाहते हैं, उसमें सिलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से चाहिए उनके बारे में बात करते हैं। आपको इन सभी डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले एक स्कैन्ड आपकी फ़ोटोग्राफ होनी चाहिए जो 100 केबी से कम की होनी चाहिए। आपका सिग्नेचर होना चाहिए 100 केबी से कम का होना चाहिए। आपका एज प्रूफ का सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, ठीक, क्योंकि काफ़ी सारे कोर्सेज ऐसे हैं जो कि 18 साल से ज़्यादा की उम्र के बच्चे ही, ज़्यादा उम्र के जो स्टूडेंट्स हैं वही ले सकते हैं। तो आपको एज प्रूफ जो है उसके लिए आप टेंथ का सर्टिफिकेट जो होता है वही काफ़ी होगा, ठीक। उसके बाद आपका जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो भी आपको सबमिट करना होगा। आपका कोई कोर्स अगर पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए है तो आपको ग्रेजुएशन की डिग्री का जो सर्टिफिकेट वगैरह है वो सब कुछ दिखाना होगा। उसके बाद अगर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर कहीं किसी कोर्स के लिए मांगा गया है तो वो भी आपको दिखाना होगा, स्कैन कॉपी इसकी करनी होगी। S C S T O B C का अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो वो भी लगाना होगा। उसके बाद अगर बी पी एल का सर्टिफिकेट है तो वो भी आप लगा सकते हैं अगर आपके पास है तो, ठीक। फीस आप किसी से भी भर सकते हैं, credit card, debit card, net banking, इन सबसे आप फीस अपनी भर सकते हैं। उसके बाद ये जो स्कैन डॉक्यूमेंट्स होंगे आपको ओरिजिनल जो होगा आपका उससे स्कैन करना है और तब यहाँ पर सबमिट करना है, ठीक। तो आप इनको सबमिट कर देंगे और आपका जो है आपका एडमिशन जो है इसमें हो जाएगा। इसके साथ इसमें फ़ी रिफंड का भी ऑप्शन है। काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो कि बाकी किसी और यूनिवर्सिटी में भी अप्लाई कर रहे होते हैं, उनकी मेरिट लिस्ट में अपना नाम का इंतज़ार कर रहे होते हैं, लेकिन एज अ सेफ ऑप्शन जो होता है इग्नू में भी एडमिशन करवा देते हैं कि अगर वहाँ नहीं हुआ, अगर किसी भी रेगुलर यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं हुआ तो कम से कम एक इग्नू में ओपन यूनिवर्सिटी में तो एडमिशन हो ही जाएगा। तो अगर आपने ऐसा किया है और उसके बाद आपको लगता है कि ठीक है मेरा मेरिट लिस्ट में नाम आ गया और अब मैं दूसरे कॉलेज में जा रहा हूँ, तो आप फ़ी रिफंड भी ले सकते हैं उसके लिए। लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर आपको ये जानना होगा कि अगर आप एडमिशन कंफर्म होने के पंद्रह दिन के अंदर अगर आप जो कैंसिल करवाते हैं अपना एडमिशन तो आपको पाँच सौ रुपये की फ़ी डिडक्ट की जाएगी आपकी और बाकी सारी फीस जो है आपकी वो वापस आपको दे दी जाएगी। अगर सोलह से नब्बे यानी कि तीन महीने के अंदर अगर आप करते हैं तो एक हज़ार रुपये की फ़ी डिडक्ट की जाएगी, बाकी आपको सारी वापस कर दी जाएगी। लेकिन नब्बे दिन से ज़्यादा यानी कि तीन महीने से ज़्यादा अगर आपके हो जाते हैं एडमिशन के कंफर्म होने के और उसके बाद अगर आप कैंसिल करवाते हैं तो आपको फ़ी रिफंड नहीं किया जाएगा। तो ये बात आपको जानने वाली है। अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं जनवरी 2023 सेशन के लिए तो सबसे पहले कॉमन प्रोस्पेक्टस को डाउनलोड कीजिए और देखिए कौन सा आपके लिए कोर्स है जिसमें आप एलिजिबल हैं, जो आपके लिए अच्छा है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।